जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मेरे प्यारे बच्चों, हाजिर हूं आपके लिए मैं वीकली राशिफल लेकर के। 22 जनवरी से लेकर के 28 जनवरी के बीच में क्या होने वाला है आपके साथ, चलिए आज हम जानेंगे। अब आप कहते होंगे गुरु माँ राशिफल लेकर के आप बार बार क्यों आ जाती हैं? ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। जब मैं छोटी थी, मेरा समय अच्छा नहीं चल रहा था, मैं बहुत परेशान थी, फैमिली इश्यूज थे लाइफ में, तो उस समय में मैं रोजाना राशिफल सुना करती थी और राशिफल सुनने से मुझे इतना पॉजिटिव लगता था, समझ में आता था, प्लान आउट होता था और मुझे ये महसूस होता था चाहे अंधेरा कितना भी ज़्यादा दिख रहा है लेकिन आने वाले समय में उजाला ज़रूर होगा। और वही इसी भावना के साथ, उसी पॉजिटिविटी के साथ मैं आपके लिए ये राशिफल लेकर के आती हूँ। आप इसे सुनते रहें, हमारे चैनल से जुड़े रहें और ये विश्वास रखें कि आज चाहे समय आपका खराब है, आने वाले समय में आपका समय जरूर बदलेगा। भगवान की कृपा आपको अवश्य ही प्राप्त होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, यानी कि आपकी जन्म कुंडली की राशि पर आधारित है। जिन व्यक्तियों को अपनी जन्म कुंडली वाली राशि नहीं पता है तो नाम राशि से भी इस राशिफल को आप देख सकते हैं। और साथ ही मुझे जो भी इंट्यूशन प्राप्त होती है, जो भी आभास रूप में भगवान से मुझे पता चलता है, वो भी मैं इस राशिफल के माध्यम से आपके साथ साझा करती हूँ, शेयर करती हूँ, ताकि आप अपना आने वाला समय प्लान कर सकें और पॉजिटिव उस समय में बने रहें। तुला राशि वालों, 22 से लेकर 28 जनवरी तक कैसा रहेगा यह हफ्ता आपके लिए, चलिए जानते हैं। सबसे पहले तो मुझे दिख रहा है ये हफ्ता आपके लिए बहुत तेजी से गुजरने वाला है, क्योंकि इसमें आप बहुत बिजी रहने वाले हैं। कोई तो कार्य है आप जो बहुत ही ज्यादा पैशन से कर रहे हैं, बहुत ज्यादा आप समय उसको लगा के दे रहे हैं, बहुत ज्यादा आप उसमें डिवोटेड हो गए हैं, बिल्कुल आपको किसी चीज का होश नहीं है, ना खाने का, ना पीने का, ना समय का, और बिल्कुल आप उसमें लग गए हैं। तो ये हफ्ता उसमें गुजरने वाला है। कुछ तो है जो आप क्रिएट कर रहे हैं और उसकी वजह से आप अपनी किस्मत को बदल देंगे। वो जो मेहनत आप करने वाले हैं, वो जो चीज को आप बनाने वाले हैं, वो जो कार्य आप करने वाले हैं, उससे, उस मेहनत से आप अपने भाग्य को भी चैलेंज करेंगे, भाग्य को भी बदलेंगे और स्टेप बाय स्टेप आपका भाग्य जो है वो चेंज होने लगेगा। कुछ लोग अपने पार्टनर को शायद रिलेशनशिप में कुछ ऐसा सच बताना चाहते हैं, अपने पास्ट के बारे में बताना चाहते हैं और आप बता सकते हैं, बिल्कुल उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और आपको सपोर्ट ही वहां से प्राप्त होगा। तो कुछ ऐसी बात है जो आप अपने पार्टनर से शेयर करना चाहते हैं, पार्टनर को बताना चाहते हैं, वो भी पास्ट से कनेक्टेड है, क्योंकि वो आपके मन पे बोझ डाल रही है और उसको बताने के बाद आप काफी इजी, काफी हल्का महसूस करेंगे, ऐसा भी दिखाई दे रहा है।
आप जो कार्य करने वाले हैं उस कार्य के अंदर आपको बहुत सारी जगहों से हेल्प मिलेगी। आप जो भी किसी चीज में लगे हैं, जो भी मेहनत कर रहे हैं, आपकी मेहनत को देख करके आपकी जो टीम है या आपके जो रिलेटिव्स हैं या आपके फ्रेंड्स हैं या आपके फैमिली वाले हैं, वो सब आपको हेल्प करने के लिए आएंगे। तो आपको काफी हेल्प मिलती हुई अपने काम में दिख रही है। लेकिन ऑफ कोर्स लीड आप ही करेंगे उनको और आप ही की मेहनत को देख करके वो लोग आएंगे कि नहीं हमें भी इन चीज में आना चाहिए, इस चीज को करना चाहिए। वहां से आपको हेल्प मिलती काफी दिखाई दे रही है। काफी लंबे समय बाद जैसे किस्मत जो है या भाग्य जो है वो आपके बैलेंस में आएगा कि अब तक तो था कि केवल मेहनत ही मेहनत थी और वहां से कोई प्राप्ति नहीं हो रही थी। अब थोड़ा ये हफ्ता बैलेंस में आएगा कि आपने मेहनत की तो वहां से प्राप्ति भी आपको प्राप्त हो रही है, ऐसा कुछ है। और आप थोड़े से इंटेलिजेंट भी हो जाएंगे, चीजों को क्या बोलना है, कैसे बोलना है, किसको बोलना है, कैसे किसी से काम निकालना है, वो चीजों में थोड़ी सी आप थोड़े ज्यादा इंटेलिजेंट इस हफ्ते में हो जाएंगे और अपने काम को आप बहुत आराम से निकाल पाएंगे। कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो आपको गलत गाइड करने की कोशिश करें इस समय में कि इस तरफ को काम करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, वैसे करना चाहिए, तो उनके कंफ्यूजन को आप सुनते हुए नहीं दिखाई दे रहे हो। आप अपना रास्ता खुद बनाओगे, आपको पता है अंदर से कि हम जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है और सही दिशा में हम उसके लिए आगे बढ़े, तो आप बिल्कुल आगे बढ़ते जाइए। किसी की भी बात इस समय में आप मत सुनिए, क्योंकि आप आगे बढ़ रहे हैं, आपको पता है कि आप जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है और इसको करने से आप अपनी लाइफ में नेक्स्ट चैप्टर को ओपन करेंगे, एक नई सीढ़ी की तरफ आप कदम बढ़ा रहे हैं, तो वो बिल्कुल सही कर रहे हैं। आप जहां लगे हुए हैं बिल्कुल उससे करते रहिए।
जय शनिदेव। मैं गुरु माँ के दरबार में आई। ये वीरवार को दरबार लगाया जाता है, किसी से कोई फीस नहीं ली जाती, निःशुल्क लगाया जाता है। सभी को जो आते हैं उनकी श्रद्धापूर्वक उनको मान ली सारी बातें समझाई जाती, जैसे भी उनके ग्रह होते हैं उनके हिसाब से उनको मंत्र दिए जाते हैं, वो होते हैं और उनके सबके काम सिद्ध होते हैं। इसी तरह मैंने भी अपनी बिटिया के लिए नौकरी के लिए प्रार्थना लगवाई थी, तो मेरी भी बिटिया का काम सिद्ध हो गया। तो गुरु माँ की कृपा से सभी के काम सिद्ध होते।
रिलेशनशिप की बात करें तो रिलेशनशिप में काफी सुख मिलता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। आपस में आपका अच्छा समय बिताएंगे, आप लोग घूमने भी साथ में कहीं जा सकते हैं। कुछ लोग जो हैं वो आ, किसी धार्मिक स्थान पर जा सकते हैं या किसी यज्ञ इत्यादि में भाग ले सकते हैं। ये समय आपके लिए आ, काफी फ्रूटफुल होगा। अगर कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि पहले यज्ञ करें और फिर उस कार्य को प्रारंभ करें, तो ये आपके लिए बहुत हितकर होगा। इस समय में आप पे काफी ऊर्जा आ जाएगी, काफी हेल्दी आप महसूस करेंगे खुद को, काफी डबल से भी ज्यादा परिश्रम करेंगे, सुबह जल्दी उठ जाएंगे, देर को रात को देर से सोएंगे और मेहनत करते रहेंगे और उस एफर्ट का फल भी आपको मिलेगा। आपको अंदर से वो चीज फील हो रही है कि हम बहुत ही करीब हैं उस चीज को अचीव करने के, इसलिए हमें उसी मेहनत करनी चाहिए। तो उस तरफ आप बिल्कुल बने रहिए, हेल्थ आपका साथ देगा, ऐसी कोई परेशानी आपको नहीं होने वाली है। निराशा को बिल्कुल भी अपने बीच में ना आने दें।
सारी चीजें अच्छी ही दिखाई दे रही हैं। तो ये था आपका इस हफ्ते का राशिफल। अगर आप बहुत समय से राशिफल फॉलो कर रहे हैं और आपको मैच नहीं कर रहा है, आपको कुछ-कुछ बातें मैच करती हैं, या आपको लगता है कि हर चीज़ पॉजिटिव है लेकिन आप पॉजिटिव नहीं हो पा रहे, आपकी लाइफ में वो कृपा नहीं आ पा रही है, तो मेरा यही आपको सजेशन होगा, एक बार अपने ग्रह जरूर चेक करा लें। हो सकता है कोई खराब दशा आपकी चल रही है जिसकी वजह से आपको आसमान में तो चेंजेस हो रहे हैं लेकिन आपकी लाइफ में कोई चेंज नहीं आ रहा है। तो एक बार अपनी जन्म कुंडली अवश्य चेक कराएं। हमसे चेक कराना चाहते हैं तो हम निःशुल्क जन्म कुंडली विश्लेषण करते हैं, उसके लिए आप कभी भी दरबार में आ सकते हैं। हर गुरुवार हम सिद्ध दरबार लगाते हैं। ना केवल जन्म कुंडली देखेंगे, समस्या है तो उसका निवारण भी निःशुल्क करेंगे। मात्र एक नारियल सवा मीटर लाल कपड़े में बांध कर लाएं और शनिदेव और नवग्रह देवताओं की कृपा अपने साथ ले जाएं। भगवान आप सभी पर कृपा बनाए रखें, यही मेरी कामना है। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।